केंद्रीय कपड़ा मंत्री स्मृति ईरानी की डिग्री को लेकर एक बार फिर विवाद खड़ा हो गया है। कांग्रेस जहां एक तरफ स्मृति के खुद को पहले ग्रेजुएट बताने और अब ग्रेजुएशन पूरी नहीं करने को लेकर तंज कस रही है, वहीं स्मृति ईरानी का कहना है कि यह सब बस इसलिए हो रहा है क्योंकि वो राहुल गांधी के खिलाफ चुनाव लड़ रही हैं।
एक नया धारावाहिक आने वाला है, क्योंकि मंत्री भी कभी ग्रेजुएट थी, और उसका ओपनिंग लाइन में बताती हूँ क्या होगा। क्वालिफिकेशन के भी रूप बदलते हैं, नए नए सांचे में ढलते हैं, एक डिग्री आती है एक डिग्री जाती है, बनते एफिडेविट नए हैं।
एक ऐसा एक ऐसा अपमान नहीं, एक ऐसी गाली नहीं, एक ऐसा षड्यंत्र नहीं, एक ऐसी निर्लज व्यवहार नहीं जो कांग्रेस के कुछ चेले चपाटों ने मेरे साथ गत पाँच वर्षों में ना किया हो।
केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी की डिग्री को लेकर एक बार फिर डब्ल्यू डब्ल्यू एफ शुरू हो गया है। स्मृति ईरानी के हलफनामे के बाद उनकी डिग्री को लेकर कांग्रेस और बीजेपी में जोरदार जुबानी जंग चालू है।
कि किस तरीके से ग्रेजुएट से बारहवीं कक्षा के हो जाते हैं।
कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी को उनके गढ़ अमेठी में दोबारा चुनौती दे रही स्मृति ईरानी ने गुरुवार को अपना नामांकन दाखिल किया। चुनावी हलफनामे में स्मृति ईरानी ने अपनी शैक्षणिक योग्यता के बारे में बताया कि उन्होंने उन्नीस सौ इक्यानवे में हाई स्कूल, उन्नीस सौ तिरानवे में इंटर की परीक्षा पास की। इसके बाद उन्होंने दिल्ली यूनिवर्सिटी के स्कूल ऑफ ओपन लर्निंग से तीन साल के बीकॉम कोर्स में दाखिला लिया, लेकिन पढ़ाई पूरी नहीं की। स्मृति ईरानी के हलफनामे के बाद कांग्रेस ने मोर्चा खोल दिया और आरोप लगाया कि स्मृति ईरानी ने अपने पुराने हलफनामे में ग्रेजुएट होने की झूठी जानकारी दी। कांग्रेस प्रवक्ता प्रियंका चतुर्वेदी ने स्मृति ईरानी के सीरियल की थीम पर गाना गाकर उनकी डिग्री पर तंज कसा।
एक नया धारावाहिक आने वाला है, क्योंकि मंत्री भी कभी ग्रेजुएट थी, और उसका ओपनिंग लाइन में बताती हूँ क्या होगा। क्वालिफिकेशन के भी रूप बदलते हैं, नए नए सांचे में ढलते हैं, एक डिग्री आती है एक डिग्री जाती है, बनते एफिडेविट नए हैं।
स्मृति ईरानी राजनीति में आने से पहले tv कलाकार थी। उनका सीरियल सास भी कभी बहू थी tv के सबसे बड़े हिट में गिना जाता है। अब इसी सीरियल की धुन पर कांग्रेस कह रही है कि क्योंकि मंत्री भी कभी ग्रेजुएट थी।
एक नया धारावाहिक आने वाला है, क्योंकि मंत्री भी कभी ग्रेजुएट थी।
सवाल यह है कि क्या वाकई स्मृति ईरानी ने अपनी शैक्षणिक योग्यता को लेकर कोई गलत जानकारी दी? हमने चुनाव आयोग में स्मृति ईरानी की तरफ से दिए गए हलफनामे की पड़ताल शुरू की। इससे पहले दो हज़ार सत्रह में स्मृति ईरानी ने राज्यसभा का चुनाव लड़ा था। दो हज़ार सत्रह में भी स्मृति ईरानी ने अपने हलफनामे में यही जानकारी दी कि उन्होंने तीन साल के डिग्री कोर्स में दाखिला तो लिया, लेकिन कोर्स पूरा नहीं किया। दो हज़ार सत्रह से पहले स्मृति ईरानी ने दो हज़ार चौदह में राहुल गांधी के खिलाफ अमेठी में लोकसभा चुनाव लड़ा था और हार गई थी। दो हज़ार चौदह के हलफनामे में भी स्मृति ईरानी ने ग्रेजुएट होने की बात नहीं कही। इसी तरह दो हज़ार ग्यारह के राज्यसभा चुनाव के हलफनामे में भी स्मृति ईरानी ने सिर्फ ग्रेजुएशन फर्स्ट ईयर पूरा होने की बात कही थी। लेकिन स्मृति ईरानी की डिग्री की विवाद की वजह है उनका साल दो हज़ार चार का हलफनामा। दो हज़ार चार में स्मृति ईरानी दिल्ली के चांदनी चौक से चुनाव लड़ी थी। उस साल उन्होंने अपने हलफनामे में बताया था कि उन्होंने दो हज़ार चार में डी यू से ग्रेजुएशन पूरा किया है। यानी अब तक लड़े पांच चुनाव में से चार में स्मृति ईरानी ने अपनी डिग्री की सही जानकारी दी। लेकिन कांग्रेस पहले हलफनामे को आधार बनाकर स्मृति ईरानी पर हमलावर है। तो स्मृति ने पलटवार करते हुए कहा है कि राहुल को चुनौती देना कांग्रेस पचा नहीं पा रही है।
उनका गुस्सा मात्र इतना कि मैंने अमेठी में नामदार को चुनौती दी है। चेले चपाटों से कहना चाहूंगी, हिंदुस्तान की सामान्य परिवार की महिला में इतना दमखम है कि वो नामदारों को टक्कर भी दे और हराए भी।
पिछला चुनाव हारने के बावजूद लगातार अमेठी में रहकर स्मृति ईरानी इस बार भी अमेठी से राहुल को चुनौती दे रही हैं। हाई प्रोफाइल टक्कर की वजह से कांग्रेस या बीजेपी दोनों एक दूसरे पर हमले का कोई मौका नहीं छोड़ना चाहती हैं और डिग्री विवाद भी उसी का एक हिस्सा है।
Sakshi Maharaj और विवाद का नाता नया नहीं है। एक बार फिर अपने विवादित बयान से Sakshi Maharaj सुर्खियों में है। Sakshi Maharaj का एक वीडियो वायरल हो रहा है जिसमें वो वोट नहीं देने पर श्राप देने की धमकी देते दिख रहे हैं। क्या है सच्चाई, एबीपी न्यूज ने जानने की कोशिश की।
सबका बहुत बहुत धन्यवाद करता हुआ, और एक सन्यासी आपके दरवाजे पर आया है और सन्यासी जब किसी के दरवाजे पर आता है, भिक्षा मांगता है, कोई बात याचना करता है, अगर उसकी बात नहीं मानी जाती है तो जानते हैं वो सन्यासी गृहस्थी के पुण्य ले जाता है और अपने पाप दे के चला जाता है। शास्त्र में लिखा है, मैं शास्त्रोक्त बात कह रहा हूँ, इसलिए कोई दौलत मांगने के लिए नहीं आया हूँ, जमीन जायदाद मांगने के लिए नहीं आया हूँ, कुछ और वस्तु पदार्थ मांगने के लिए नहीं आया हूँ। वो वोट, जिस वोट से सवा सौ करोड़ इस देशवासियों की किस्मत सुधरनी है।
वोट मांगने के लिए तरह तरह के हथकंडे आपने देखे होंगे। इस कड़ी में अब नया नाम जुड़ा है यूपी के उन्नाव से बीजेपी सांसद और उम्मीदवार Sakshi Maharaj का। उन्नाव में प्रचार के दौरान Sakshi Maharaj ने कहा कि वो सन्यासी हैं और वोट नहीं देने पर गृहस्थी का पुण्य लेकर पाप दे जाने की धमकी दे दी।
और एक सन्यासी आपके दरवाजे पर आया है और सन्यासी जब किसी के दरवाजे पर आता है, भिक्षा मांगता है, कोई बात याचना करता है, अगर उसकी बात नहीं मानी जाती है तो जानते हैं वो सन्यासी गृहस्थी के पुण्य ले जाता है और अपने पाप दे के चला जाता है।
वोट के लिए Sakshi Maharaj की इस धमकी के बाद सोशल मीडिया पर उनका जमकर मजाक उड़ाया जा रहा है। यामीन खान ने लिखा, बस यही आखिरी हथकंडा देखना बाकी रह गया था। राहुल ने ट्विटर पर लिखा, मराठी में कहावत है, कौवे के श्राप से गाय नहीं मरती। संदीप नाम के यूजर ने तंज करते हुए लिखा, ये आदमी पीएम बनना चाहिए, जैसे ही पाकिस्तान कुछ करे तो श्राप देकर मामला निपटा दे।
और मतदान तो लाखों कन्यादान के बराबर है, इसलिए एक सौ पच्चीस करोड़ वासियों के भाग्य का निर्णय हो जाए।
ऐसा पहली बार नहीं है जब उन्नाव से सांसद Sakshi Maharaj अपने विवादित बयानों की वजह से चर्चा में हों। Sakshi Maharaj कई बार ऐसे विवादित बयान दे चुके हैं। राहुल गांधी के जनेऊ विवाद को लेकर भी सात अप्रैल को Sakshi Maharaj ने विवादित बयान दिया था।
जिनके बाप दादों ने जनेऊ नहीं देखा वो कपड़े के ऊपर जनेऊ पहनने लगे, उन्हें ये पता नहीं जनेऊ कहाँ पहना जाता है।
उससे एक दिन पहले यानी छह अप्रैल को कांग्रेस के घोषणा पत्र को लेकर भी Sakshi Maharaj ने विवादित बयान देते हुए घोषणा पत्र को आतंकी संगठन से जोड़ दिया था।
राष्ट्र विरोधी शक्तियां जिन्होंने ये अभी जो घोषणा पत्र जारी किया है, लगता है जैसे मोहम्मद ने उस घोषणा पत्र को बनाया है।
पुलवामा के शहीद की अंतिम यात्रा में भी Sakshi Maharaj की हंसते हुए तस्वीरें वायरल हुई थी, जिसको लेकर काफी विवाद हुआ था। और अब ताजा मामला वोट नहीं देने पर श्राप देने की धमकी का है। Sakshi Maharaj के इस तरह से वोट मांगने पर लोग उन्हें घेर रहे हैं।
वो सन्यासी गृहस्थी के पुण्य ले जाता है और अपने पाप दे के चला जाता है।